Hello everyone, welcome to my channel NK education. BPSC TRE one और टू में चयनित सभी अभ्यर्थी विशेष रूप से अपना ध्यान केंद्रित करें, क्योंकि एक बहुत इम्पोर्टेंट नोटिस जारी हुआ है जिसमें जो बाहर के अभ्यर्थी थे, विशेषकर महिलाएँ थीं, उनमें उनका CTET 60 परसेंट पर ना होने पर भी उनको नियुक्ति दे दी गई। वहाँ अब पटना हाई कोर्ट के द्वारा फाइनल जजमेंट हो चुका है, जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, यह उसी जजमेंट का ऑर्डर है, जिसमें साफ लिखा हुआ है, विषयगत मामले में माननीय उच्च न्यायालय पटना में दायर याचिका संख्या तीन हजार दो सौ सत्तर ओब्लिक दो हजार चौबीस इब्तिशाम शाहीन बनाम राज्य सरकार एवं अन्य में दिनांक एक चार दो हजार चौबीस को पारित न्यायादेश के आलोक में आदेश पारित किया जाना है। माननीय उच्च न्यायालय द्वारा पारित न्यायादेश के मुख्य कार्यकारी अंश निम्नवत हैं। ये जो उसके अंश हैं वो ये हैं कि माननीय उच्च न्यायालय द्वारा पारित आदेश के अनुपालन हेतु आवेदिका द्वारा समर्पित अभ्यावेदन के परिप्रेक्ष्य में दिनांक 24 चार 2024 को अधोहस्ताक्षरी कक्ष में सुनवाई की गई। सुनवाई के क्रम में आवेदिका उपस्थित हुई। उन्होंने स्वयं अपने पक्ष रखा था। सुनवाई के क्रम में आवेदिका द्वारा यह बताया गया कि बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा विज्ञापन संख्या सत्ताईस ओब्लिक दो हज़ार तेईस के तहत संस्कृत विषय में वर्ग छः से आठ तक के विद्यालय अध्यापक के पद पर नियुक्त हेतु सफल घोषित करते हुए अरवल जिला आवंटित किया गया है, ये आवेदिका ने बताया। आवेदिका का कहना है कि केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी CTET में 60 प्रतिशत से कम अंक होने के कारण काउंसलिंग को रोक दिया गया, क्योंकि उनको रोक दिया गया था, उनके CTET में 60 परसेंट नहीं थे। क्यों इसका मतलब है कि वो जिस स्टेट से थी वहाँ पर वो ओबीसी में बिलोंग करती थी, इसलिए वह वो टेट उनका क्लियर नहीं था। लेकिन यहाँ बिहार में आने पर, क्योंकि यहाँ पर पहले ही ये रूल था बिहार में कि जो 60 परसेंट, क्योंकि किसी भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो, लेकिन अगर आप अदर स्टेट के हो तो आपको जनरल में ही काउंट किया जाएगा, और जनरल में काउंट करने का मतलब होता है कि आपका CTET में 60 प्रतिशत होना। अब आगे देखते हैं क्या है कि आवेदिका का यह भी कहना है कि बिहार लोक सेवा आयोग के विज्ञापन संख्या सत्ताईस ओब्लिक दो हज़ार तेईस की विज्ञप्ति के पृष्ठ संख्या पाँच में स्पष्ट लिखा है कि सामान्य कोटि की महिला को CTET में पचपन प्रतिशत अंक होना आवश्यक है। उन्होंने ये ये कहा है कि उसमें ये लिखा हुआ है कि पचपन प्रतिशत होना आवश्यक है। चूँकि आवेदिका को 89 अंक प्राप्त हैं, यानी उनका एक नंबर कम है जो 55 प्रतिशत से अधिक है, जो सामान्य महिला अभ्यर्थी कोटि के अंतर्गत निर्धारित योग्यता धारण करती है। आवेदिका के द्वारा काउंसलिंग कराते हुए नियुक्ति पत्र निर्गत करने का अनुरोध किया गया, क्योंकि उन्होंने इस चीज़ का हवाला दिया कि जो सत्ताईस, जो विज्ञापन संख्या सत्ताईस ओब्लिक दो हज़ार तेईस की विज्ञप्ति निकली थी, उसका पृष्ठ संख्या पाँच में स्पष्ट लिखा हुआ है कि सामान्य कोटि की महिला को CTET में पचपन प्रतिशत का अंक होगा, यानी वहाँ पर सामान्य कोटि की महिला का लिखा हुआ है। अब उन्होंने काउंसलिंग का अनुरोध किया। केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा से संबंधित विभिन्न प्रावधानों का अवलोकन किया गया। आवेदिका का निवास स्थान बिहार से बिहार राज्य से बाहर उत्तर प्रदेश में है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा आहूत केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा की अधिसूचना में स्पष्ट है कि सामान्य श्रेणी की अभ्यर्थी को 60 प्रतिशत या अधिक अंक प्राप्त करने पर उन्हें योग्य घोषित किया जाएगा। इसी प्रकार सामान्य वर्ग की महिला को 60 प्रतिशत या अधिक अंक प्राप्त करने पर उन्हें योग्य घोषित किया जाएगा। अधिसूचना में यह भी अंकित है कि विद्यालय प्रबंधन राज्य सरकार के आरक्षण नीति के तहत अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग एवं निशक्त व्यक्तियों को छूट दे सकेगी। ध्यातव्य हो कि बिहार राज्य में महिलाओं को शिक्षक नियुक्ति में 50 प्रतिशत आरक्षण दे है। इसी के परिप्रेक्ष्य में राज्य सरकार ने पिछड़ा वर्ग, अत्य पिछड़ा वर्ग और सामान्य कोटि की महिलाओं को इसमें छूट दी थी। अब यहाँ पर मामला है क्योंकि वहाँ वो अदर जो उनका स्टेट है वहाँ पर वो सामान्य कोटि में बिलोंग करती है, तो इसका मतलब वो उत्तीर्ण नहीं है वहाँ पर। वो सारी चीज़ें क्लियर की गई। उन सब चीज़ों का आलोकन करने के बाद यहाँ पर औरंगाबाद से एक लेटर जारी हुआ जिसमें इन सभी जो कैंडिडेट हैं आप इन्हें देख सकते हैं, ये सभी बिहार राज्य के बाहर के निवासी हैं और इनका 60 परसेंट ना होने पर इनसे स्पष्टीकरण मांग लिया गया है। ये नाम है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, जिसमें साफ लिखा है कि ज्ञापक संख्या आठ सौ छियासठ दिनांक सोलह दो हज़ार चौबीस के द्वारा आप सभी के शिक्षक पात्रता परीक्षा का प्राप्तांक 60 प्रतिशत से कम रहने पर नियुक्ति हेतु प्राप्त पात्र नहीं होने के कारण स्पष्टीकरण की मांग की गई है। ज्ञात हो कि किसी भी प्रकार के आरक्षण का लाभ सिर्फ बिहार राज्य के निवासी को दे है। बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा जारी दिशा निर्देश एवं विज्ञप्ति के आलोक में माननीय उच्च न्यायालय पटना द्वारा निर्गत न्याय निर्णय के उपरांत निदेशक माध्यमिक शिक्षा बिहार पटना ने पत्रांक तेरह सौ इकतालीस दिनांक पंद्रह पाँच दो हज़ार चौबीस के द्वारा स्पष्ट किया कि बिहार राज्य के बाहर के अभ्यर्थी को शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तरांक उत्तीर्णांक हेतु पाँच प्रतिशत का छूट दे नहीं होगा। यहाँ पर साफ उन्होंने लिखा है, ये विज्ञप्ति में था। उक्त के आलोक में आपके शिक्षक पात्रता परीक्षा का प्राप्तांक साठ प्रतिशत से कम होने के कारण आपकी उम्मीदवारी निरस्त करने योग्य है। अतः आप तीन दिनों के अंदर स्पष्ट करें कि क्यों न आपका अभ्यर्थन निरस्त कर दिया, करते हुए आपका औपबंधिक नियुक्ति पत्र को रद्द किया जाए। समावधि में जवाब नहीं प्राप्त होने पर यह माना जाएगा कि इस संदर्भ में आपको कुछ नहीं कहना है और तदालोक में विभाग द्वारा अग्रे तक कार्रवाई भी की जाएगी। तो इस तरीके से खंड डिस्ट्रिक्ट वाइज जो अदर स्टेट से टीचर्स लगे थे और जिनका CTET में साठ प्रतिशत से कम था, लेटर जारी होने लगा है। बात क्या थी वो हमने आपको पढ़ के भी बता दी, क्योंकि उसमें साठ परसेंट से कम नहीं, क्योंकि महिलाओं की बात विशेषकर इसमें आती है, क्योंकि महिलाओं में कई सिचुएशन बन जाती है। कई बार होता है अदर राज्य के, लेकिन उसकी जो शादी है वो बिहार राज्य में हो गई, तो ऐसे में भी जो रिजर्वेशन है वो फादर के नाम से मिलता है, ना कि पति के नाम से मिलता है। तो यहाँ पर भी उनका अभ्यर्थन निरस्त ही होगा, क्योंकि वहाँ पर रिजर्वेशन जो लागू होगा वो फादर से होगा, ना कि पति से होगा। तो इस तरीके से यहाँ पर भी उनकी छूट नहीं है। और यहाँ पर दूसरी बात ये बता दें आपको कि जो BPSC TRE 1 और 2 में जो बिहार राज्य के ही अभ्यर्थी थे, स्टूडेंट थे, उनको बहुत फ़ायदा होने वाला है, जो ये एक या दो या तीन नंबर से भी छूटे थे, क्योंकि जैसे ही ये अदर राज्य से जाने वाले जिनका CTET में साठ प्रतिशत से कम था, क्योंकि उन सभी को हटाया जाएगा, क्योंकि वो उस क्राइटेरियाज में नहीं आ रहे हैं, तो जैसे ही उनको हटाया जाएगा तो वो जो वेकेंट बच रहा है उनके स्थान पर जो पोस्ट, उसको लिया जाएगा। उसको लेने का तो यही होगा कि सीधा जो उनसे नीचे हैं, मान लीजिए आप किसी से नीचे थे, एक या दो नंबर से रह गए, तो आपका वहाँ पर पॉइंट बनता है। तो इसमें जो बिहार राज्य के हैं और BPSC TRE 1 और 2 में रह गए थे, वो अब इस चीज़ में थोड़ा सजग हो जाएं और इसमें अपना देखना शुरू कर दें कि क्या कार्रवाई हो रही है और सतर्क रहें। दूसरे राज्य की महिला अभ्यर्थियों को शिक्षक पात्रता परीक्षा के उत्तीर्णांक में पाँच प्रतिशत की छूट नहीं मिलेगी, यह स्पष्ट कर दिया गया। यह जजमेंट आ चुका है, जिससे संबंधित आदेश माध्यमिक शिक्षा निदेशक कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव ने सुनवाई के बाद पारित किया। यह सुनवाई माध्यमिक शिक्षा निदेशक द्वारा इब्तेशाम शाही बनाम राज्य सरकार एवं अन्य पटना उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के अनुपालन में की गई थी। यहाँ पर यह साफ है, जिसमें अभी हमने आवेदिका की बात बताई क्या थी, उन्होंने बताया था कि उसमें कहा गया था लेकिन जिला भी आवंटित किया गया, लेकिन केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा में साठ प्रतिशत से कम अंक होने के कारण काउंसलिंग रोक दी गई है। आगे भी इसी में यही बातें लिखी हुई हैं सभी, जिसमें साफ लिखा है कि बिहार राज्य का होना जरूरी है। ये यहाँ पर मेन पॉइंट देख ले, बाकी सभी वो लिखा हुआ है जो अब तक हमने आपको कोर्ट का जजमेंट सुनाया। मेन पॉइंट यहाँ पर ये है कि सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा यह प्रावधानित है कि राज्य के मूल निवासी ही बिहार अधिनियम तीन उन्नीस सौ के अधीन राज्य में आरक्षण का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। राज्य के बाहर के निवासी इस अधिनियम के अधीन आरक्षण के लाभ हेतु दावा नहीं कर सकेंगे। तो यह स्पष्ट है। अब इसमें जो अदर स्टेट से हैं वो भी अपना देख लें और जो बिहार राज्य के ही BPSC TRE 1 और 2 में एक या दो नंबर से रह गए थे वो इस मामले को थोड़ा गंभीरता से लेते हुए इसमें सतर्क रहें और बने रहें। जैसे ही इसके रिगार्डिंग नेक्स्ट अपडेट हमें जो भी मिलता है बताने का प्रयास करेंगे। Thank you and thanks for watching.